आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला है कि given below are the two statement. Statement one कह रहा है कि M N C N six three minus F E C N six three minus and cobalt C two O four three whole three minus are D two S P three hybridised. इनकी हाइब्रिडाइजेशन की बात कर रहे हैं। स्टेटमेंट टू में कह रहा है कि M N C L six three minus and F E F six three minus are paramagnetic and have the four and five unpaired electrons respectively. So हमें क्या करना है, करेक्ट आंसर चूज करना है, इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट और कौन सी फॉल्स है, राइट। तो देखो एक एक करके देखते हैं। फर्स्ट में हम हाइब्रिडाइजेशन पे आते हैं। तो फर्स्ट आपको क्या गिवन है यहाँ पे, M N C N six three minus. तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या निकालते हैं, इसकी oxidation state. So X plus six into एक सी एन पे माइनस वन होता है is equal to minus three. So X will be plus three, right. तो एम एन जो है उसकी अगर मैं कॉन्फ़िगरेशन की बात करूँ आउटर मोस्ट, तो वो three D five four S two होता है। तो अगर हम एम एन प्लस थ्री लिखेंगे तो आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे थ्री डी फोर, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से और एक यहाँ से। तो देखो थ्री डी फोर में अगर आप इसकी कॉन्फ़िगरेशन को ड्रॉ करोगे तो यहाँ पे कैसे आएगा, ये आपका एस होता है और यहाँ पे हमारा पी होता है। तो हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। ये आपका डी हो गया, एस और ये आपका पी हो गया। तो थ्री डी फोर एस और फोर पी। तो देखो अब electrons की फिलिंग करो, थ्री डी फोर है, so one two three and four. अब हमारे पास जो सी एन होता है वो आपका क्या होता है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड पेयरिंग करा देता है, तो ये आपका यहाँ पे पेयर हो जाएगा और ये आपका यहाँ पे पेयर अप हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो देखो लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि एक ही इलेक्ट्रॉन पेयर अप होगा, क्योंकि इसको अगर हम पेयर अप कराते हैं तो हमारा क्या होगा, लेबाइल कॉम्प्लेक्स बनने की टेंडेंसी होगी, तो वो रिक्वायरमेंट नहीं है। तो हमारा जो पेयरिंग के बाद आएगा कॉन्फ़िगरेशन कुछ इस तरीके से आएगा। हम यहाँ पे देख लेते हैं, उसको हम एक बार यहाँ पे फिर से चेक कर लेंगे कि पेयरिंग के बाद जो हमारी कॉन्फ़िगरेशन है वो किस तरीके से आ रही है, तो हमें हाइब्रिडाइजेशन को जज करने में ईजी होगा, राइट। तो आपका कुछ इस तरीके से है, यहाँ पे पेयरिंग हो गई, ये आपका कुछ इस तरीके से, तो दो इलेक्ट्रॉन, दो ये आपके वेकेंट हो गए, तो D to S P three यानी कि इनर वाला डी इस्तेमाल होगा, ठीक है। तो यानी कि ये आपका करेक्ट है। अब हम बात करते हैं किसकी, F E C N six three minus की। तो जो इसका हमें सेकेंड पार्ट गिवन है उसमें आपको क्या गिवन है, F E C N six and three minus. तो यहाँ पे भी जो ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी वो आपकी X plus six into minus one is equal to minus three, so X will be plus three, यानी कि एफ ई प्लस थ्री में आ गया। तो एफ ई जो है वो आपका ऑक्सीडेशन, अ, कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, three D six four S two, और अगर वहीं पे मैं एफ ई प्लस थ्री की बात करूँ तो आपका थ्री डी फाइव आ जाएगा। तो इसके लिए जब हम ड्रॉ करेंगे तो देखो कुछ इस तरीके से ड्रॉ करेंगे। मैं यहाँ पे सिर्फ डी ड्रॉ कर रही हूँ, डी वाले ऑर्बिटल्स को। तो ये आपका कुछ इस तरीके से है, one two three four and five. अब सी एन क्या है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, तो अगेन यहाँ पे पेयरिंग हो जाएगी, तो ये यहाँ पे पेयर्ड अप हो जाएगा और ये आपका यहाँ पे पेयर्ड अप हो जाएगा, राइट। तो जब पेयरिंग हो जाएगी तो आपके पास डी फिर से वेकेंट हो जाएंगे, क्योंकि ये आपका कुछ इस तरीके से, ये यहाँ पे और ये आपका, तो आपके ये वाले ऑर्बिटल्स तो अभी वेकेंट ही हैं। तो देखो यहाँ पे हमारे पास दो डी अभी भी वेकेंट है इनर वाले, तो आपकी D two S P three बनेगी सेम, तो ये भी करेक्ट है। अब अगला क्या है आपका, देखो कोबाल्ट है और C two O four three minus है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं आपके पास कोबाल्ट है C two O four three and three minus. तो सिमिलरली यहाँ पे एक्स प्लस थ्री इंटू एक सी टू ओ फोर पे माइनस टू चार्ज होता है, तो हमारा थ्री इंटू माइनस टू आएगा, सेम यहाँ पे आपको प्लस थ्री मिलेगी ऑक्सीडेशन स्टेट। तो कोबाल्ट की अगर कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो क्या होती है, three D seven four S two. वहीं पे अगर मैं कोबाल्ट प्लस थ्री की बात करूँ तो आपकी थ्री डी सिक्स आ जाएगी। तो देखो इसके लिए जब हम ड्रॉ करेंगे तो कुछ इस तरीके से आप लिखोगे यहाँ पे, ये आपका डी थ्री डी है, तो one two three four five and six. अब यहाँ पे ऑक्सलेट भी हमारा क्या होता है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, तो आपकी पेयरिंग करा देगा ये यहाँ पे और ये यहाँ, अगेन ये और ये आपका वेकेंट हो जाएगा, तो आपकी hybridization D two S P three आएगी, राइट। तो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है क्योंकि तीनों ही D two S P three हैं, तो यानी कि ये आपकी ट्रू है। अब बात करते हैं M N C L six और F E F six three minus की। तो देखो हमारे पास क्या है, एक तो है एम एन, इसका बी पार्ट क्या कह रहा है आपको, M N C L six three minus, और आपका अगला क्या है F E F six three minus, right. यही दोनों कॉम्प्लेक्स हैं, एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं, फिर हम इसको फर्दर सॉल्व करेंगे। ये क्या बोल रहा है कि these are paramagnetic and have four and five unpaired electrons. Paramagnetic क्या होता है, जिसके पास एक या एक से ज्यादा unpaired electrons होते हैं उसी को हम paramagnetic बोलते हैं। तो एम एन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी, x plus six into minus one is equal to minus three, so it will be plus three, right. Similarly यहाँ पे x plus six into minus one, क्योंकि एक फ्लोरीन पे माइनस वन है, so x will be plus three. तो जो Fe प्लस थ्री होगा वो आपका क्या होगा, अभी हमने Fe का देखा था three D six four S two होता है, तो प्लस थ्री में आपके पास थ्री डी फाइव आएगा। और जो फ्लोरीन है ये आपका क्या होता है, हेलोजन्स क्या होते हैं, वीक फील्ड लिगेंड। सिमिलरली ये यहाँ पे भी क्या है, वीक फील्ड लिगेंड है हमारा, ठीक है। तो ये जो वीक फील्ड लिगेंड है ये पेयरिंग तो कराएंगे नहीं, तो अब हम यहाँ पे अगर देखें इनके जो डी ऑर्बिटल का हमारा कॉन्फ़िगरेशन आएगा वो कुछ इस तरीके से आएगा। दोनों के लिए हमें ड्रॉ करना है, राइट। तो यहाँ पे हमारे पास वन टू थ्री फोर, ये आपका कुछ इस तरीके से है, एंड तो यहाँ पे थ्री डी है, ये इसके लिए थ्री डी है। तो इसके पास एम एन के पास क्या हो जाएगा, देखो एम एन की कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, three D five outer most में लिख रही हूँ, फोर एस टू, तो एम एन प्लस थ्री की क्या हो जाएगी, दो यहाँ से और एक यहाँ से, थ्री डी फोर। तो कितने electrons आ जाएंगे यहाँ पे, one two three and four. Pairing होनी नहीं है तो चार unpaired electrons आ गए, चार unpaired. एंड इसमें आपके पास one two three four and five, तो इसमें पांच आ गए। paramagnetic तो है ही क्योंकि ये पेयर्ड अप मतलब unpaired electrons हैं यहाँ पे, तो यानी कि ये स्टेटमेंट भी हमारी करेक्ट है। तो हमारी दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। तो अगर हम देखें तो कह रहा है but statement two is false, option one में रॉन्ग, ये कह रहा है बोथ आर फॉल्स रॉन्ग, बोल रहा है फर्स्ट इज इनकरेक्ट रॉन्ग, तो ये कह रहा है बोथ आर ट्रू, तो ऑप्शन फोर आपका यहाँ राइट आंसर है। ठीक है, thank you.
Class 6 to 12 से लेके NEET, IIT, JEE Mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।